Hello everyone, welcome back to Kiran kaur's kitchen. तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मुंबई का बहुत ही फेमस Street food batata vada, बिल्कुल ऑथेंटिक स्टाइल में। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिए है आलू, उबले हुए आलू है ये, इन्हें मैंने तीन से चार घंटे पहले ही उबाल लिया था। तो batata vada का जो फिलिंग है उसे बनाने के लिए ना आलूओं को ठंडा ही यूज़ करें ताकि हमारा जो फिलिंग है वो ज़्यादा चिपचिपा ना बने। तो देखिए अच्छे से सारे आलूओं को हमने मैश कर लेना है। तो यहाँ पर मैश हो चुके हैं हमारे आलू। उसके बाद हम इसके लिए एक स्पेशल सा मसाला बनाएंगे जिससे कि हमारा batata vada बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल बनेगा। तो ये मसाला जो है ना, ये सीक्रेट रेसिपी है मुंबई स्ट्रीट फूड्स का, बहुत ही ऑथेंटिक ये वाला मसाला बनता है। यहाँ पर मैंने ले लिया है अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, थोड़ा सा कड़ी पत्ता, थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ा सा जीरा। तो सारी चीज़ों को हमने अच्छे से ना कूट लेना है। तो देखिए यहाँ पर जीरा भी ऐड हो चुका है। अब इसे हम अच्छे से कूट लेंगे। तो यही है सीक्रेट इंग्रेडिएंट, बहुत ही tasty batata vada या फिर Aloo vada जो भी आप कहें बनाने के लिए। इसे ऐड करने से बहुत ज़्यादा टेस्ट आएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने अच्छे से इसे कूट लिया है कुछ इस तरह से। यहाँ पर हमारा बहुत ही स्पेशल और सीक्रेट सा मसाला बन करके तैयार है। इसे हम रख लेते हैं साइड में। और उसके बाद यहाँ पर मैंने पैन चढ़ा लिया है गैस पर। इसमें हम एक चम्मच तेल ऐड कर लेंगे। साथ में इसमें हम एक चम्मच राई ऐड कर लेंगे और क्रैक होने देंगे राई को। तो देखिए राई हमारे अच्छे से क्रैक हो चुकी है। उसके बाद इसमें हम दो पिंच हींग ऐड कर लेंगे। साथ में हमने जो मसाला कूट कर तैयार कर लिया था वो भी ऐड कर लेंगे और अच्छे से ना भून लेंगे स्लो टू मीडियम फ्लेम पर। हल्का हल्का भूनेंगे, बस कच्चापन ख़त्म हो, ज़्यादा नहीं भूनना। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो कर दे। उसके बाद इसमें मसाले ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और मिला लेंगे। तो गैस का फ्लेम स्लो रखें ताकि मसाले हमारे जले ना। उसके बाद इसमें हमें ऐड कर लेने हैं हमारे बॉइल्ड और मैश्ड उबले हुए आलू। तो सारे आलू को अच्छे से हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो आलू ऐड करने के बाद अच्छे से हमें मसाले के आलू को मिला लेना है, कोट कर लेना है। साथ में यहाँ पर मैंने इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी ऐड कर लिया है। तो अच्छे से मिला लेंगे सारे मसालों और आलू को ताकि अच्छे से आलू जो है वो मिक्स हो जाए मसाले के साथ। तो इतना tasty ये वाली फिलिंग बनती है ना, आप एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा, आप हमेशा इसी तरह से बनाकर खाना पसंद करेंगे। तो अच्छे से मिला लेंगे, गैस का फ्लेम स्लो टू मीडियम ही रखेंगे और अच्छे से आलू को हम पका लेंगे ताकि इसका जो ये हमारा मिक्स है बहुत ही अच्छा सा सॉफ्ट बने।
और देखिए यहाँ पर अच्छे से सारे मसाले इसमें मिक्स हो चुके हैं। बहुत ही सॉफ्ट हमारा ये batata vada का जो मिक्स है बनकर तैयार है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो जब तक हमारा वो मिक्स ठंडा होता है, यहाँ पर हम बेसन का घोल बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप बेसन लिया है। साथ में दो से तीन बड़े चम्मच इसमें हम चावल का आटा ऐड करेंगे ताकि अच्छा सा क्रिस्पी हमारा कोटिंग बने। साथ में इसमें हम एक चौथाई चम्मच हल्दी ऐड कर लेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो चावल का आटा ऐड करने से ना हमारे वड़े जो हैं बहुत ही अच्छे क्रिस्पी बनेंगे ऊपर से। तो यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे ताकि इसमें लम्स ना बने। तो थोड़ा पानी ऐड करेंगे और मिक्स करते जाएंगे। तो देखिए इसी तरह से हमें इसका मीडियम कंसिस्टेंसी का घोल बनाकर तैयार कर लेना है, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। तो देखिए कुछ इस तरह से फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का हमें वड़ा बनाने के लिए घोल बना करके तैयार कर लेना है। तो अच्छे से फेंट लेंगे। यहाँ पर मैं इसमें बेकिंग सोडा नहीं ऐड करूँगी ताकि हमने हल्दी ऐड की है तो उससे ना रेड रेड स्पॉट्स आ जाते हैं। अब इसे हम ढक कर रख देंगे साइड में दस मिनट के लिए। तब तक हम चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पर एक ग्राइंडिंग जार में मैंने ले लिया है हरा धनिया, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, थोड़ा सा इसमें नमक ऐड कर लेंगे, आधा नींबू का रस मिला लेंगे। आप चाहो तो इसमें बाइंडिंग के लिए कच्ची मूंगफली या फिर चने भी ऐड कर सकते हो, भुने हुए चने। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से हम इसे ग्राइंड करके इसकी चटनी बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारी बहुत ही tasty सी चटनी बनकर तैयार है। इसे भी हम रख लेंगे साइड में। तो देखिए यहाँ पर हमारा वड़ा बनाने का जो मिक्स था आलू वाला वो अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब इसके हम बॉल्स बना लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर मैं छोटे छोटे गोल बॉल्स बना रही हूँ, आप चाहो तो फ्लैट भी बना सकते हो। तो यहाँ पर सारे बॉल्स मैंने बना लिए और यहाँ पर देखिए घोल भी हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा गाढ़ा। अब इस बेसन के घोल में हम थोड़ा सा गर्म तेल ऐड कर लेंगे। तो यहाँ साइड में मैंने ना कढ़ाई में तेल भी गर्म कर लिया था वड़ा फ्राई करने के लिए। उसी में से दो से तीन चम्मच तेल गर्मा गर्म हम इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो चलिए अब वड़े फ्राई कर लेते हैं हम। तो यहाँ पर तेल भी गर्म हो चुका है अच्छे से। अब हमने जो आलू के बॉल्स बनाए थे ना वो हमें बेसन के घोल में ऐड करके इस तरह से चम्मच की हेल्प से तेल में रखते जाना है कुछ इस तरह से। आप चाहो तो हाथ से भी ये प्रोसेस कर सकते हो, लेकिन चम्मच से बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है, हाथ भी गंदे नहीं होते। तो इसी तरह से हम सारे वड़े ऐड कर लेंगे तेल में और फ्राई कर लेंगे अच्छे से गोल्डन क्रिस्पी होने तक। तो कुछ देर के लिए इसे इसी तरह से फ्राई होने देंगे ताकि अच्छे से नीचे से वो सिक जाए। तो देखिए यहाँ पर हमारे वड़े फ्राई हो चुके हैं। बस इसे हम निकालेंगे तेल से बाहर।
तो सेम प्रोसेस से सारे वड़े हम फ्राई कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर मैंने हरी मिर्च ले ली है, तो हरी मिर्च भी फ्राई कर लेंगे, बहुत ही tasty लगते हैं Vada pav के साथ में। और देखिए यहाँ पर हरी मिर्च भी हमारी फ्राई हो चुकी है। थोड़ा सा इसके ऊपर हम नमक छिड़क देंगे ताकि खाने में tasty लगे। तो देखिए थोड़ा सा नमक भी मैंने इस पर स्प्रिंकल कर लिया है और बहुत ही tasty हमारे batata vada बन करके तैयार है।
तो इसे हम सर्व कर लेंगे हरी चटनी के साथ। तो आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.